Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, एनटीए द्वारा NEET 22 के लिए आंसर की अभी जल्द ही जारी होने वाली है और आंसर की जारी होने के बाद ओएमआर चैलेंज और आंसर की चैलेंज की फैसिलिटी भी उसी दिन स्टार्ट हो जाती है। तो आपको ओएमआर चैलेंज और आंसर चैलेंज के बारे में जानना बेहद जरूरी है, क्योंकि इसके चैलेंज करने से आपको अपने नीट स्कोर में फायदा हो सकता है। तो सबसे पहले हम बात करें कि ओएमआर चैलेंज क्या है। तो एग्जाम हॉल में आपने जो ओएमआर फिल की थी उसको एनटीए द्वारा स्कैन किया जाता है और उसी स्कैन के अकॉर्डिंग आंसर की से आपके द्वारा दिया गया आंसर मैच किया जाता है। अगर सही है तो आपको फोर मार्क्स मिल जाते हैं और गलत है तो इसका वन मार्क्स कट जाता है। ये सारा एक सॉफ्टवेयर से होता है। अब कभी-कभी ऐसा होता है कि आपने किसी क्वेश्चन का आंसर देते समय गोला या तो हाफ राउंड में किया है या थोड़ा राउंड से बाहर हो गया है, थोड़ा सा राउंड बाहर हो गया है, या फिर थोड़ा हल्का स्याही लगा है, या किसी क्वेश्चन का एक ही ऑप्शन तो सही कर दिया आपने लेकिन दूसरे ऑप्शन पे पेन से थोड़ी सी स्याही और लग गई है, या आपने जो आंसर दिया था एनटीए ने कैप्चर ही नहीं किया हो, या आपका आंसर दूसरा कैप्चर हो गया हो। मतलब यह है कि आपको लगता है कि ओएमआर में किसी क्वेश्चन का आंसर एनटीए ने सही कैप्चर नहीं किया है तो आप इसको चैलेंज कर सकते हैं। एनटीए द्वारा ओएमआर को दोबारा रिव्यू किया जाता है और अगर आप सही क्लेम कर रहे हैं तो आपको उसके मार्क्स मिल जाते हैं। इसको कैसे चैलेंज करना है इसका प्रोसीजर मैं आपको आगे इस वीडियो में बता देता हूं। अब बात करें आंसर चैलेंज के बारे में। अगर आपको ऐसा महसूस होता है कि किसी क्वेश्चन का आंसर एनटीए ने गलत दिया है, आपके पास उसका सही जस्टिफिकेशन है, तो आप इसको आंसर को चैलेंज कर सकते हैं। एनटीए द्वारा जो कैंडिडेट द्वारा आंसर चैलेंज किए जाते हैं, सारे जितने भी आंसर होते हैं चैलेंज किए हुए आंसर होते हैं, सभी आंसर को एक्सपर्ट टीम द्वारा रिव्यू किया जाता है और उसके बाद फाइनल आंसर की जारी की जाती है। अब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता देता हूं कि आपको ओएमआर और आंसर की कैसे चैलेंज करना है और आपको कितनी fees पेड करनी होगी। हालांकि 2022 के लिए ये प्रोसेस अभी स्टार्ट नहीं हुआ है। मैं आपको प्रीवियस ईयर यानी 2021 के का प्रोसेस समझा देता हूं, क्योंकि इस साल भी वही प्रोसीजर फॉलो होगा। तो इस प्रोसेस को बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप Counseling के बारे में पूरी जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और हमारी वेबसाइट Education dot in पर इसका लिंक दिया हुआ है। All India quota, state, AYUSH, veterinary, central pool quota, MBBS, BDS सभी के लिए ये बुक है और आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी, क्योंकि मैंने इसमें चॉइस लिस्ट 2022 के लिए दे रखी है कि आपको किस प्रकार से चॉइस फिल करनी है। इसमें cut off, seat matrix, service bond के बारे में जानकारी, हर एक स्टेट के प्रोसेस, Counseling प्रोसेस क्या है उसके बारे में जानकारी दी गई है इसमें। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारे पेड सर्विस भी ले सकते हैं। अब मैं आपको बता देता हूं कि आपको कैसे answer key challenge करना है और कैसे OMR challenge करना है। तो सबसे पहले हम एनटीए की website NEET dot N T A dot nic dot in पर विजिट करेंगे। View and challenge answer key OMR and recorded response पर क्लिक करेंगे। Application number, password, security pin डालकर साइन इन करेंगे। तो जैसे ही साइन इन करेंगे, यहाँ पर हमारे पास दो ऑप्शन आते हैं, एक तो click to view challenge answer key का और एक OMR challenge का, दो ऑप्शन आते हैं। तो सबसे पहले हम आंसर की का ऑप्शन पर क्लिक करके देख लेते हैं। तो जैसे ही इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे हमारे पास में आंसर सीट आ जाती है, यानी कि आंसर की आ जाती है। पहले क्वेश्चन आपको दिखाई देंगे, क्वेश्चन नंबर वन टू थ्री, ये क्वेश्चन आईडी दिखाई देगा। उसके बाद में एनटीए ने जो आंसर इनका करेक्ट माना है वो दिखाई देगा, यानी कि फर्स्ट क्वेश्चन का फर्स्ट आंसर करेक्ट माना है, second क्वेश्चन का second का फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट माना है, थर्ड क्वेश्चन का फोर ऑप्शन करेक्ट माना है। तो इस प्रकार से जो आपका क्वेश्चन पेपर का कोड था वही आंसर की यहाँ आपके लॉगिन में अवेलेबल हुई है। अब इसमें जो आगे दिया गया है वो चैलेंज का ऑप्शन दिया गया है। इसमें पांच ऑप्शन दिए गए हैं टोटल, वन टू थ्री फोर और एक नन ऑफ दीज दिया गया है। तो अगर इसमें आपको ऐसा लगता है कि एनटीए ने इस क्वेश्चन का आंसर गलत दिया है तो इसके सामने जो बॉक्स हैं इनमें आप इनको चैलेंज कर सकते हैं। जैसे मान लो क्वेश्चन वन का आंसर वन दिया है एनटीए ने, आपको लगता है कि इसका आंसर फोर होना चाहिए, ये मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूं, तो आप फोर के बॉक्स पर टिक कर दें। आपको ऐसा लगता है कि इनमें से कोई भी सही नहीं होना चाहिए तो लास्ट वाले में नन ऑफ दीज पर क्लिक कर दे। तो इस प्रकार से आप चैलेंज कर सकते हैं और आंसर की चेक कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर मैं यहां आपको बता दूं कि मान लो हमने यहां पर एक क्वेश्चन, जैसे 200 नंबर का जो क्वेश्चन है उसका एनटीए ने फोर माना है। एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूं कि मैं इसको मान रहा हूं कि इसका वन आंसर होना चाहिए, ये एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूं। तो मैंने यहाँ वन पर टिक कर दिया। अब इसमें अपलोड डॉक्यूमेंट्स में हमें एक फाइल अपलोड करनी है जिसमें हमने एनटीए को ये सॉल्यूशन बताना है कि इस कारण से इसका वन हो सकता है, यानी कि हम अपना आर्गुमेंट देंगे कि इस कारण से इसमें इसका आंसर वन हो सकता है। तो इसके लिए आपको एक वर्ड की फाइल में आप पूरा सॉल्यूशन टाइप कर लें, उसको पीडीएफ में कन्वर्ट कर लें और यहाँ पर इसको अपलोड कर दें। अपलोड करने के बाद में सबमिट योर क्लेम पर क्लिक करेंगे, ओके करेंगे। ओके करने के बाद में हमने अगर एक क्वेश्चन को हमने चैलेंज किया है तो वन थाउजेंड पे करना होगा, दो को क्लेम किया है तो टू, और तीन को क्वेश्चन को चैलेंज किया है तो थ्री थाउजेंड, मतलब वन क्वेश्चन के वन थाउज़ेंड रुपीज़ पे करने होंगे। तो यहाँ पर save your claim and pay fee पर क्लिक करेंगे। यहाँ जितने क्वेश्चन को हमने चैलेंज किया है उसकी fees दिखाई दे देगी और हम यहाँ पर ऑनलाइन पेमेंट करके उसका प्रिंट आउट ले लेंगे। जो हमने आंसर चैलेंज किया है उसका हम प्रिंट आउट ले लेंगे। तो ये तो हो गया आंसर की और आंसर की चैलेंज के बारे में, कौन से क्वेश्चन को हमने चैलेंज करना, जिसको आपको लग रहा है कि ये इसका आंसर गलत है उसको चैलेंज कर सकते हैं। इसके बाद में हम आगे देखते हैं ओएमआर को कैसे चैलेंज करना है। तो ओएमआर को चैलेंज करने के लिए यहाँ पर आपको जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपके ओएमआर सीट दिखाई देगी। पहले तो आपने ओएमआर सीट में ये देख लें कि हमने कौन-कौन से जो राउंड हैं उस पर ब्लैक किया था, वो पूरा चेक कर ले उसमें। उसके बाद में जो एनटीए ने आपके रिस्पॉन्स से हैं, जो आपने आंसर दिए हैं वो कैप्चर किए हैं, वो यहाँ दिखाई दिए गए हैं। यहाँ पहले क्वेश्चन दिया है, फिर उसके बाद आपने क्या आंसर दिया है ये यहाँ दिखाया है। तो आपको लगता है कि कोई आपने आंसर सही दिया है और एनटीए ने उसको कैप्चर नहीं किया है तो उसको आप चैलेंज कर सकते हैं, या फिर आपने कोई आंसर दूसरा दे दिया और एनटीए ने दूसरा कैप्चर कर लिया तो यहाँ पर आप उसको चैलेंज कर सकते हैं। मान लो मैंने यहाँ पर, मैं एग्जांपल के तौर पर बता देता हूं कि 178 क्वेश्चन का मैंने आंसर दिया था, लेकिन वो थोड़ा सा गोला सही नहीं कटा, इसलिए एनटीए ने कैप्चर इसको नहीं किया है और मैंने इसको टू किया था, एनटीए ने इसका रिस्पॉन्स बिल्कुल भी कैप्चर नहीं किया है। तो इसके लिए मैं सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स के साथ, यानी कि ओएमआर की कॉपी यहाँ पर पीडीएफ में अपलोड करके एनटीए को ये बताऊंगा कि इसका मैंने ये आंसर दिया है, टू आंसर दिया है, आपने इसका कोई कैप्चर नहीं किया, तो आप इसका टू आंसर कैप्चर करें। तो इस प्रकार से आप इसको चैलेंज कर सकते हैं ओएमआर सीट को। अगर आपके ओएमआर में कोई प्रॉब्लम है, आपने सही भरा है, एनटीए ने इसका रिस्पॉन्स कैप्चर नहीं किया है, तो इसको आप क्लेम कर सकते हैं। आगे यहाँ save your claim and pay fee पर क्लिक करेंगे तो इसमें पर क्वेश्चन टू हंड्रेड रुपीज है। तो जितने भी आपने क्वेश्चन चैलेंज किए हैं वो यहाँ पर पेमेंट शो होगा और यहाँ fees पे कर सकते हैं, आप पेमेंट कर सकते हैं और उसका प्रिंट आउट ले सकते हैं। तो ये एक जानकारी थी कि किस प्रकार से आपने ओएमआर चैलेंज करना है, किस प्रकार से आंसर सीट चैलेंज करना है, वो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस से मैंने समझा दी है। फिर भी अगर आपको कुछ प्रॉब्लम होती है तो आप बेशक मेरे इस वीडियो के कमेंट्स में कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ में नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।